खराब दिनचर्या और गलत खान पान की वजह से डायबिटीज़ एक आम समस्या बन गई है। डायबिटीज़ के मरीज़ों पर यदि समय पर ध्यान ना दिया जाए तो यह जानलेवा भी हो सकती है। आगे चलकर दिल की बीमारी और मोटापे का खतरा भी हमेशा बना रहता है। आखिर क्यों होता है डायबिटीज़? इसके कई कारण हो सकते हैं, लेकिन इसका मुख्य कारण यह है कि जब अग्नाशय इंसुलिन बनाने में सक्षम नहीं होता है या शरीर इंसुलिन का अच्छा उपयोग नहीं कर पाता है। इंसुलिन अग्नाशय द्वारा बनाया गया एक हार्मोन है जो खाए जाने वाले भोजन से ग्लूकोज को रक्त प्रवाह से शरीर की कोशिकाओं में ऊर्जा पैदा करने के लिए जाने देता है। आमतौर पर लोग यही सोचते हैं कि डायबिटीज़ कभी ठीक न होने वाली बीमारी है, जबकि ऐसा नहीं है। ऐसे कई आयुर्वेदिक नुस्खे आप आजमा सकते हैं जिससे डायबिटीज़ को पूरी तरह से नियंत्रित किया जा सकता है या पूरी तरह से ठीक भी किया जा सकता है। इसी में से आज हम आपको इंद्रजौ के बारे में बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी देने जा रहे हैं, जिससे केवल डायबिटीज़ ही नहीं तो बहुत सारी बीमारियों को ठीक किया जा सकता है। इंद्रजौ के साथ ऐसी कौन सी चीज़ें मिलाकर यदि हम सेवन करते हैं तो जिससे डायबिटीज़ पूरी तरह से ठीक हो सकता है, यदि आप जानना चाहते हैं तो आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है। आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए।
त्वचा संबंधित सारे रोग भी ठीक होते हैं। आइए जानते हैं इसके बारे में।
दोस्तों, ये इंद्रजौ का पौधा है। इसकी पत्तियाँ, फूल, छाल, फल तथा इसके बीज औषधि के रूप में उपयोगी होते हैं। इसके जो बीज होते हैं इसे इंद्रजौ के नाम से जाना जाता है। ये स्वाद में काफ़ी कड़वे होते हैं।
इसे आम भाषा में इंद्रजौ या कुटज कहा जाता है। इसका वैज्ञानिक नाम होलोरेना एंटीडिसेंट्रिका है। हिंदी में इसे कुटज, करची, दूधी, इंद्रजौ, कड़वा इंद्रजौ इत्यादि नामों से जाना जाता है।
अंग्रेजी में इसे कुर्ची, कोलेस्ट्री, टेलीचेरी इत्यादि नामों से जाना जाता है। संस्कृत में इसे कुटज, इंद्रायव, कलिंग, लिंगका, भद्रयव, शुक्र, गिरिमल्लिका, इंद्रवृक्ष, वत्सक इत्यादि नामों से जानते हैं। तो आइए जानते हैं इंद्रजौ के सभी औषधीय प्रयोगों के बारे में। यदि आपके मुंह में छाले पड़ गए हैं, यदि आपके दांत में दर्द रहता है, कीड़ा लग गया है, तो आपके लिए इंद्रजौ का प्रयोग काफ़ी लाभदायक हो सकता है। आपको क्या करना है, इंद्रजौ और काला जीरा 10-10 ग्राम की मात्रा में लेकर इसका चूर्ण बना लेना है। इसे भूनना, इन्हें भूनना नहीं है, कच्चा ही पीसना है। इस चूर्ण को दिन में दो बार छालों पर लगाने से मुंह के छाले ठीक हो जाते हैं। इंद्रजौ की छाल का काढ़ा बनाकर कुल्ला करने से मुंह के छाले ठीक हो जाते हैं। इसी के साथ दांत में अगर दर्द है, कीड़ा लगा है, तो कीड़ा भी मरकर निकल जाता है और दांत का दर्द ठीक हो जाता है। यदि आपको पेट में दर्द रहता है, ऐंठन रहती है, इसके लिए भी इंद्रजौ के बीजों का प्रयोग काफ़ी लाभदायक हो सकता है। आपको क्या करना है, इंद्रजौ के बीजों को थोड़ा सा गर्म करके पानी में इसे भिगोना है।
एक कप पानी में एक चम्मच इंद्रजौ के भुने हुए बीजों को डालें, इसे अच्छे से मिला दें। इसे ढककर एक से दो घंटों के लिए ऐसे ही रख दें। एक से दो घंटों के बाद आप इस पानी को छान कर पी लें। इसका सेवन आपको खाना खाने के एक घंटे बाद करना है। इसे आप लगातार तीन दिनों तक सेवन करें। इससे आपके पेट की ऐंठन तथा दर्द पूरी तरह से ठीक हो जाएगा।
यदि आपको कब्ज़ या बवासीर की समस्या है तो आपके लिए भी इंद्रजौ के बीज काफ़ी लाभदायक हो सकते हैं। आपको क्या करना है, इंद्रजौ के बीज ले लें, इसे पानी डालकर या फिर इस तरह से सूखा पीस लें। यदि आप पानी डालकर पीसते हैं तो डायरेक्ट गोलियां बनाएं और यदि आप मेरी तरह सूखा इसे पीसते हैं, पाउडर बनाते हैं तो आपको एक कटोरी में थोड़ा सा पाउडर ले लेना है। इसमें थोड़ा पानी डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर ले और इसकी बेर के आकार की गोलियां बना ले। इस गोली का सेवन आपको रात को खाना खाने के एक घंटे बाद कर लेना है। कुछ ही दिनों तक यदि आप इस गोली का सेवन करते हैं तो आपकी कब्ज़ या बवासीर की समस्या पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। यदि आपको पीलिया यानी जॉन्डिस की समस्या है तो आप क्या करें, काले इंद्रजौ के बीज का रस निकालें। इसका सेवन तीन दिन तक आपको बिल्कुल थोड़ी मात्रा में करना है। तीन दिनों के बाद आपकी पीलिया की समस्या समाप्त हो जाएगी। यदि किसी को कुष्ठ, कोढ़ या फिर सफ़ेद दाग की समस्या है तो आप क्या करें, इंद्रजौ के बीज को पीसकर इसका पाउडर बना लें। इस पाउडर में गोमूत्र मिलाकर एक लेप बना लें। इस लेप को लगाने से सफ़ेद दाग की समस्या पूरी तरह से ठीक हो जाती है। यदि आपको दस्त यानी अतिसार की समस्या हो रही है तो आप क्या करें, इंद्रजौ को पीसकर इसका चूर्ण बना लें। इस चूर्ण को तीन ग्राम की मात्रा में दिन में तीन बार ठंडे पानी के साथ पिलाएं। इससे दस्त यानी अतिसार की समस्या ठीक हो जाती है। यदि आपका पेट ठीक नहीं रहता है, आपका पाचन तंत्र गड़बड़ हो रहा है, मंदाग्नि के कारण आपको भूख नहीं लगती है, तो आप क्या करें, इंद्रजौ के चूर्ण को दो दो ग्राम की मात्रा में सेवन करें। इससे आपकी मंदाग्नि समाप्त हो जाएगी, पाचन तंत्र ठीक हो जाएगा और आपको ठीक से भूख लगने लगेगी। यदि आपको पथरी की समस्या है, आपकी किडनी में परेशानी है, आपको पेशाब रुक रुक कर होती है, पेशाब करते समय काफ़ी दर्द होता है, काफ़ी कम मात्रा में पेशाब होती है, यदि आपको ये सारी समस्या हो रही है तो आपको क्या करना है, तो आप क्या करें, इंद्रजौ का चूर्ण और नौसादर का चूर्ण ले लें बराबर मात्रा में। इसे दूध अथवा चावल के धुले हुए पानी के साथ पाँच दिनों तक सेवन करें। पाँच दिनों में आपकी पथरी टूट कर निकल जाएगी। यदि पाँच दिनों में आपको आराम ना हो तो आप अगले दो से तीन दिनों तक इस प्रयोग को बढ़ा सकते हैं।
एक प्रयोग आप और कर सकते हैं, इंद्रजौ की छाल को पीसकर दही के साथ सेवन करने से भी पथरी टूटकर निकल जाती है। चाहे बच्चे हो या बड़े, पेट में कीड़ों की समस्या से तो सबको कभी न कभी गुजरना ही पड़ता है। यदि आपको भी यह समस्या हो रही है तो आप क्या करें, इंद्रजौ को पीसकर इसका पाउडर बना लें। इस पाउडर का एक एक ग्राम की मात्रा में सुबह शाम तीन से चार दिनों तक सेवन करें। तीन से चार दिनों में ही पेट के कीड़े मरकर मल के द्वारा बाहर निकल जाएंगे। चलिए अब बात करते हैं डायबिटीज़ यानी कि मधुमेह की। मधुमेह के इलाज के लिए तो इंद्रजौ को वरदान माना गया है। इंद्रजौ के साथ यदि हम दो और चीज़ों को मिलाकर लेते हैं तो इससे मधुमेह पूरी तरह से नियंत्रित ज़रूर हो जाएगा। आइए जानते हैं वो कौन सी है दो चीज़ें जो इंद्रजौ के साथ मिलाकर आपको लेना है और कितनी मात्रा में लेना है। इसके लिए आपको इंद्रजौ के बीज ले लेना है सौ ग्राम की मात्रा में, बादाम की गिरी लेना है सौ ग्राम की मात्रा में और भुने हुए चने ले लेना है ये भी सौ ग्राम की मात्रा में, यानी आपको तीनों चीज़ें समान मात्रा में लेना है। एक मिक्सर का जार लेना है, इसमें सारी चीज़ों को डाल देना है और इसे बिना भुने ही इसी तरह से कच्चा ही पीस लेना है। इसका हमें एक फ़ाइन पाउडर बना लेना है। देखिए इस तरह से हमें इसका फ़ाइन पाउडर बनाना है। आप इस पाउडर को कम या ज़्यादा मात्रा में बनाकर रख सकते हैं, लेकिन एक बात का ध्यान रखें कि जो भी सामग्री हमने ली है वो समान मात्रा में हमें लेना है। आप इस पाउडर को किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भर के एक महीने तक यूज़ कर सकते हैं। लीजिए, हमारा मधुमेह को दूर करने वाला आयुर्वेदिक नुस्खा बनकर तैयार है। इसको कितनी मात्रा में लेना है, कब लेना है, इसके बारे में अभी आप जान लीजिए। आपको इस पाउडर का सेवन खाना खाने के बाद केवल एक चम्मच की मात्रा में करना है। चाहे तो आप सुबह खाना खाने के बाद इसे लीजिए या फिर रात के खाना खाने के बाद आप इसे ले सकते हैं। एक समय निश्चित कर ले।
इस पाउडर में सभी पोषक तत्व होने की वजह से इससे डायबिटीज़ नियंत्रित हो जाता है तथा शारीरिक कमजोरी भी दूर हो जाती है। यदि आपको आज की हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी इस यूज़फुल वीडियो से लाभ हो सके। तो पूरा देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए। नमस्ते।